हेलो स्टुडेंट्स, इस वीडियो लेक्चर में हम प्यापार चक्र का अर्थ, इसके प्रकार और इसके विविन्न चर्णों की चर्चा करेंगे ट्रेड साइकल्स, मीनिंग, टाइप्स, एंड फेजिज विध्यार्टियो प्रायह यह देखा गया है कि अर्थ विवस्था में आर्थिक क्रियाएं अनियमित धंग से चलती रहती है अर्थ विवस्था उतार चड़ावों के दौर में घूमती रहती है बनस्पिक एक इस्थिर तथा नियमत धंग के यह कहना है लिपसे एवं क्रिस्टल का जैसा कि ट्रेड साइकल व्यापार चक्र इस नाम से इसपस्थ है कि अर्थ विवस्था का जो विकास पत है वह स्मूथ नहीं है निर्विग्न नहीं है सपाट नहीं है सीधा नहीं है बलकि साइकलिकल है चक्रिय है जिसका मतलब है कि आर्थिक क्रियाओं में उतार चड़ाव आते हैं विद्यार्तियों अर्थ विवस्था में ये देखने को मिलता है कि आर्थिक गत्विदियां कभी आगे वड़ती हैं कभी तेजी से आगे वड़ती हैं और कभी रुक जाती हैं या नीचे की ओर चलने लगती हैं और एक न्यूंतम बिंदू पर पहुँचकर आर्थिक क्रियाओं उपर की ओर अग्रिसर होने लगती हैं तो अर्थ ववस्था में इस प्रकार के जो अल्प कालीन उतार चड़ाव होते हैं उनको बिटेन में व्यापार चक्र तथा अमेरीकी अर्थ ववस्था में उनको बिजनेस साइकल के नाम से भी जाना जाता है कहने का मतलब ये है कि बिजनेस साइकल्स का मतलब है कि अर्थ ववस्था की आर्थिक क्रियाओं में अनियमित्ता देखने को मिलती है और आर्थिक क्रियाओं में बारंबार होने वाले ये उतार चड़ाव ना तो समान किस्म के होते हैं, स्मूध होते हैं और ना ही नियमित किस्म के यानी रेगुलर होते हैं यदि हम भ्यापार चक्रों के बारे में यदि थोड़ी सी चर्चा एतियासिक परिप्रेक्ष में करें तो विध्यातियों जैसा कि हम प्रतिस्थित मोडल देख चुके हैं उत्तपादन एवं रोजगार का और हमने उसमें देखा भी था कि प्रतिस्थित अर्थ शास्त्रियों का ये द्रड विश्वास था कि पूर्ण प्रतियोगी बजार में जो स्वेचालित सक्तियां विद्धिमान होती हैं बे अर्थ विवस्था को सदेव उस इस्तर पर ले जाने के लिए क्रियाशील होती हैं प्रयासरत होती हैं जहां तो विद्ध्यार्टियों ऐसी इस्थिती में जब अर्थ विवस्था कीमत तंत्र के माध्यम से स्वेचालिब धंग से संचालिद होती है तो ऐसी इस्थिती में प्रतिस्थित अर्थ शास्त्रियों के अनुसार अर्थ विवस्था में पूर्ण रोजगार की इस्थिती गंभीर समस्या के रूप में नहीं लिया था क्योंकि उनकी द्रस्टी में यह समस्या अल्पकालीक और अपवाद सरूप थी हलंकी विद्यातियों डैबिट रिकार्डो ने 1817 में व्यापार में प्रतिकर्शन रिपल्शन इन प्रेड के वारे में चर्चा की थी और जीएस मिल ने 1848 में व्यापार संकटों का भी उलेग किया था और थमस्या रौबर्ट माल्थस ने उन्नीश्वी सताबदी के प्रारंभ में प्रतिष्ट सिधान्तों से असहमेती भी व्यक्त की थी फिर भी व्यापार चक्रों के विसलेशन हेतू प्रतिष्ट अर्थ शास्त्र में हमें कोई सिधान्त या कोई मेकेनिज्म द्रस्टिगत नहीं होता है तो विध्यातियों प्रतिष्ट अर्थ शास्त्र में व्यापार चक्रों के बारे में कोई ज़्यादा चर्चा हमें देखने को नहीं मिलती है और उसके बाद 1930 की महामंदी जिसके बारे में आप सभी पढ़ते हैं जानते हैं कि 1939 से जो महामंदी शुरू ही थी और उसके बाद जे एम कीन्स पिक्टर में आते हैं और उनकी 1936 में जनरल थ्योरी प्रकाशित हुई और उन्होंने इस चीज को कहा कि अर्थ व्यवस्था में सामान्यत हापूंड रोजगा नहीं होता अल्प रोजगा संतुलन भी होता है और उन्होंने कहा कि जब अर्थ व्यवस्था में मंदी की स्थिती है तो उस स्थिती में स्वेच चालगता के बजाए सरकारी हस्पक्ष्वेप की आवशक्ता है आर्थिक गतिविद्यों को मुचा उठाने के लिए अर्थ व्यवस्था के विकास के लिए तो विध्यार्थियों कीज के बाद व्यापा चक्रों के बारे में अनेक सिधान्थ भी प्रस्तुत किये गए हैं और जोसफ सुमपीटर कहते हैं कि हलांकी क्लीमेंट जगलर ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने अर्थ व्यवस्था में व्यापार चक्रों की घटना का क्रमबध अध्यन किया था और उन्होंने अपनी पुस्तक में काफी सूचनाओं के आधार पर व्यापाट चक्र के तीन चर्णों संपन्नता, संकट और समाबन का उलेक भी किया था लेकिन व्यापाट चक्रों के बारे में जो सिध्धान्त हैं वहें बाद के दश्कों में विक्सित होए और यदि हम यदि पिछले कुछ दश्कों के सिध्धान्तों पर अपना फोकस करें तो हम देखते हैं कि व्यापार चक्रों के विकास सिध्धान्तों में शुम्पीटर, कालडर, हेक्स, गुडविन, हेरर्ड, क्लेस्की, सैमल्सन, इत्यादी अर्थ शास्त्रियों का बहुत जादा योगदान रहा है तो विध्यातियों व्यापार चक्रों के बारे में विविन अर्थ शास्त्रियों ने भिन भिन सिध्धान्त भी प्रस्तुत किये हैं और उसमें व्यापार चक्र के कार्णों और व्यापार चक्र की अवस्थाओं के बारे में भी विस्तृत रूप से सिध्धान्त विक्सि यह हैं जिनका हम बाद में अध्यान करेंगे सबसे पहले हम चर्चा करते हैं मीनिंग ओफ ट्रेड साइकल हम ट्रेड साइकल किसको कहेंगे तो विध्यातियों ब्यापार्चक्र में कुल रास्ट्य उत्पत्ति आमदनी रोजगार के इस्तर में संपूर अर्थ विवस्था में उतार चड़ाव आते हैं जो प्राया दो से दसवर्षों की अब्धी तक चलते हैं और इन में यानि व्यापार चक्रों में अर्थ विवस्था के अधिकांश शेत्रों में तीवर किस्म के उतार चड़ाप या विस्तार और संकुचन आते हैं व्यापार चक्रों की ये जो डाफिनिशन है वो सैमल्सन एवं नोर्ड हाउस के द्वारा दी गई है तो विध्यातियों व्यापार चक्रों वास्तन में पूझी वादी अर्थ विवस्था का एक अंग है और हम विध्यातियों मोटे तोर पर व्यापार चक्रों अर्थ विवस्था में उत्पन होने वाले उन उतार चड़ावों के प्रतीक होते हैं जो बानिजिक और व्यापसाइक गत्विधियों में नियमित तोर पर घटित होते रहते हैं और विध्यार्तियों व्यापार चक्र में कुल रोजगार, आय, उत्पादन, कीमत इस्तर इन में तरंग की तरह यानी वेव लाइक इस तरह से उतार चड़ाव आते हैं और एक व्यापार चक्र में पहले बहुत सारी आर्थिक गत्विधियों में लगवग एक साथ ही विस्तार अत्वा सम्रद्धी आती है तथा उसके बाद सामान्य मंदी एवं संकुचन की क्रियाएं होती हैं फिर इनकी पुन्राब्रत्ती दूसरे विस्तार चक्र के रूप में होती है और परिवर्तन का यह क्रम बारबार तो होता रहता है लेकिन नियत काली नहीं यानि पीरियोडिक नहीं होता इसका निश्चत समय अवदी नहीं होती तो कहने का मतलब यह है कि व्यापार चक्र के अंतरगर्द तेजी के बाद मंदी की अवस्था आती है और उसके बाद मतलब यह तेजी के बाद मंदी के अवस्था आती है लेकिन यह आवशक नहीं है कि तेजी यानि दो मंदी और दो तेजी की जो अवदियां है वो बिलकुल समान हो कहने का मतलब यह है कि व्यापार चक्र में कुल रोजगार, आय, उत्पादन तथा कीमत इस्तरों में जो आवर्तीर करेंट उतार चड़ाब आते रहते हैं तो व्यापार चक्र आर्थिक गत्विदियों में उतार चड़ाब को, उच्चा वचन को, फ्लक्टुएशन्स को सूचित करते हैं तो विध्यार्टियों जो व्यापार चक्र हैं, हम उनके प्रकारों की यदि हम बात करें हम थोड़ा सा इनका टाइपस ओफ ट्रे साइकल भी देख लेते हैं, तो व्यापार चक्रों को सामान्य तहा, इन पांच वर्गों में वर्गी करत किया जाता है जिसमें अलपा अवधी किचिन चक्र, जो की ब्रिटिश अर्थ शास्त्री जोसिफ किचिन ने अपने शोद के आदार पर बताया था कि जो व्यापार चक्र हैं, लगवग चालीस महिने से अधिक अवधी का होता है और किचिन चक्र को हम लगू चक्र भी कहते हैं, और किचिन कहते हैं कि एक प्रमुक्ष चक्र में दो या तीन लगू चक्र भी होते हैं दूसरा है दीर्ग जगलर चक्र, विध्यातियों, फ्रेंच अर्थ शास्त्री क्लीमेंट जगलर ने बताया की संब्रध्धी और जो संकट और परिसमापन की जो अब्धियां हैं वह हमेशा एक क्रम के बार दूसरी आती हैं और जगलर चक्र की अब्धी सामानेता साड़े नौवर्ष की मानी गई है तीसरा है अती दीर्ग कॉंदातीफ चक्र दा वेरी लॉंग कॉंदातीफ साइकल जो की रूसी अर्थशास्त्री कॉंदातीफ ने 1925 में इस चक्र का प्रतिपादन किया था और कहा था कि ये 50 वर्ष की अब्धी के दीर कालीम चक्र होते हैं चौथा भवन संबंधी चक्र बिल्डिंग साइकल और इन चक्रों का संबंध निर्माण कारें से होने के कारण ये निर्माण चक्र भी कहलाते हैं इन चक्रों की अब्धी सामानेता 18 वर्ष के करीब मानी गई है और ये चक्र अमरीगी अर्थिशास्त्री वारन एबन पियर्सन के नाम से भी जाने जाते हैं जिनोंने वर्ल्ड प्राइस एंड बिल्डिंग इंडस्ट्री 1937 में अपने निश्कर्ष क्रस्तुत किये थे और पांचवां चक्र है कुजनेट्स चक्र जो अमेरिकन अर्थिशास्त्री साइमन कुजनेट्स ने इन चक्रों का प्रतिपादन किया था और काता इनकी अवधी 16-22 वर्ष होती है तो विभिन अर्ध शास्त्रियों ने विभिन प्रकार है उनमें विभिन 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 व बहुत महत्पुन है व्यापार चकर की अवस्थाओं को समझना बहुत आवशक है तो विद्यातियों जो व्यापार चक्र हैं उन में प्रायःत चार अवस्थाइं देखने को मिलती हैं और अमेरिका अर्थिशास्त्री वन्स तथा मिचेल कहते हैं कि प्रत्यक व्यापार्चक्र में निम्न विंदु गती यानि जिसको ट्राफ भी कहते हैं और उच्च विंदु शिखर जिसको पीक भी कहते हैं इन दो अवस्थाओं के अधरिक्त दो अन्य अवस्थाएं इन दोनों के बीच में होती हैं और व्य या मंदी भी कह सकते हैं संकुचन भी कह सकते हैं यानि डिप्रेशन दूसरा पुन्रुथान यानि रिकवरी या रिवाइवल तीसरा संब्रधी या तेजी प्रोस्पारिटी एंड बूम और चौथा है प्रतिसार या सुस्ति रिसेशन तो यह चार अवस्थाएं ब्यापार चक्र की आती हैं और इस चित्र में आपको व्यापार चक्रों की चारों हवस्थाएं दर्शाएं कई हैं इसमें हमले ओ-स-क्षपर समय लिया है यानि यानि बास्तविग GDP आर्थिक गथ विधियों को सुचित करती है और विद्ध्यतियों तो व्यापार चक्र की इन चार अवस्थाओं में आप देख रहे हैं कि पुन्रुद्थान है संब्रद्धी है उसके बाद उच्च बिंदु है फिर प्रतिसार है फिर अवसाद है फिर निम्न बिंदु है फिर पुन्रुद्थान है और संब्रद्धी है तो इस प्रकार ये चार अवस्थाएं आप देख रहे हैं तो व्यापार चक्र के अंतरगर जो न्यूंतम बिंदू है वह है न्यूंतम बिंदू ये न्यूंतम बिंदू इसको हम देख रहे हैं ये न्यूंतम बिंदू है जिसको हम प्रास कहते हैं और ये व्यापार चक्र का एक मोड बिंदू ह होता है हुआ कि मोडविंदु के बाद सुधार प्रक्त्रिया चालू होता है जिसको हम पुन्र॥्थान कहते हैं और इसके बाद जो अर्थी बिवस्था है वह है चोटी पर पहुंचती है यानी समणद्धıy आती है यह पीः चोटी है यह जैसे उच्च्र बिन्दु यानि जो recession है प्रतिशार के दौर में प्रवेश करती है और उसके बाद प्रतिशार के बाद जब आर्थिक क्रियाओं में मंदी और गहरी हो जाती है तो हम उसे अवसाद कहते है यानि उसे हम depression कहते हैं और अर्थववस्था का निम्नतम बिंदू आ जाता है मोर दिन्दू आता है तो अर्थ व्यवस्था में इस प्रकार अपस एंड डाउन चलते रहते हैं अर्थ व्यवस्था में आर्थिक गत्विदियों में जो साइक्लिकल फ्लक्टुेशन होते हैं उतार चडाल होते हैं तो विध्यार्तियों यहां पर आप देख रहे हैं कि अर्थ व्यवस्था एक निर्विग्न या सपाट या सीधे रास्ते पर नहीं है यानि अर्थ व्यवस्था में वेवलाई यानि अर्थ व्यवस्था में तरंग की भाती उतार चडाव हैं ये अर्थ व्यवस्था में जो इस अर्थविवस्था का जो विकास मार्ग है वह एक स्ट्रेट लाइन नहीं है जैसे हमने यहाँ पर यह ली है इस स्ट्रेट लाइन के उपर नीचे अर्थविवस्था में स्विंग्स है उतार चड़ा है तो विध्यार्थियों यहाँ पर हमने जो विकास का जो मार्ग लिया है दीरकाली जो ट्रेंड लिया है वह आपको बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है हो सकता है अर्थविवस्था में जो यह विकास का मार्ग है वह एक अर्थविवस्था एक कॉंस्टेंट रेट पर भी ग तो विद्ध्यातिओं Trad cycle में आप देखी रहे हैं कि अर्थव्युस्था में उच्वचन है और ये उच्वचन बड़े बड़े हो सकते हैं और चोटे चोटे भी हो सकते हैं साइывать इस बड़े भी हो सकते हैं और चोटे भी हो सकते हैं यानि कहने का मतलब है यह cycle है इस प्रकार भी हो सकते हैं या इस प्रकार यह छोटे छोटे भी हो सकते हैं तो trade cycles को जैसा कि large overstone ने जो trade cycles है या business cycles है उनमें जो उतार चड़ाव हैं उनके क्रम को इस प्रकार दर्शाया है कहा है कि अर्ट ववस्था में घोर मंदी होती है उसके बार पुनर जीवन होता है और याणि recovery होती है उस recovery के समय जो उद्यमी हैं उत्पादक है या आर्थि करति विदियों में आशावाद होता है संपन्नत आती है अर्थ विवस्था में और तेजी आती है व्यापार जो क्रियाएं है वो उच्छिस्तर पर होती है फिर अर्थ विवस्था में दवाब पैदा होते हैं परिशानी होती है और पुने घोरमंदी आती है तो इस प्रकार व्यापार चक्रों का व्यापार चक्रो रहता है तो विध्यातियों व्यापार्ट चक्रों की विभिन अवस्थाओं के क्या लक्षण है कैसे वुद्पन होती है उनके बारे में और हम डिटेल अध्यन व्यापार्ट चक्रों के क्या कारण है और व्यापार्ट चक्रों की और क्या विशेश्था हैं उनका और आगे ह हम continue करेंगे अभी के लिए आपके लिए इतना ही पर्याप्त है मैं समझती हूँ आपको व्यापाट चक्रों का जो बेसिक कंसेप्ट है वह समझ में आ गया होगा थैंक यू